Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. Hope you all are doing well. So आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ फ्लावरिंग प्लांट शेयर करूंगी जो हमारे Garden में बहुत ही अच्छे से ब्लूम कर रही हैं। सो, इस वीडियो में हमारे फ्लावरिंग प्लांट की ब्लूमिंग अपडेट के अलावा आपको Blooming Tips भी मिल जाएंगे। अगर आपके प्लांट में ब्लूमिंग नहीं हो रही है तो आपको ये वीडियो ज़रूर हेल्प करेगा। यहाँ पे हमारा एक बोनसाई विनका का प्लांट बन रहा है फिलहाल, इसको कई महीनों से हमने लगा रखा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे मॉस रोज़ का कुछ वैरायटीज़ है। यहाँ पे पिंक, येलो और वाइट पिंक का कॉम्बिनेशन में कुछ मॉस रोज़ हैं और यहाँ पे ना कुछ सीड स्पॉट भी बन रहे हैं। सात से आठ वैरायटी के मॉस Roses हमारे पास हैं, लेकिन सब में अभी ब्लूमिंग नहीं हुई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पर्सलिन में कितना ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग हुआ है। और यहाँ पे उसके साइड में हमने लगा रखा है गमले में पिंक और वाइट कलर का रोज़।
प्लांट में भी काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग हुई है। इसको पिछले साल अपने Garden में हमने ऐड किया था।
इसके फ्लावर्स सुंदर और बड़े साइज के होते हैं। मानसून जब इनिशियली स्टार्ट हुआ था तो हमने अपने रोज़ के प्लांट की रिपोर्टिंग की थी। हमने पहले उनको प्रून करके रख दिया था। प्रूनिंग करने के एक हफ्ते के बाद हमने इनको रिपोर्ट करके इसको अप्रोप्रिएट पॉटिंग मिक्स प्रोवाइड किया था। इसके रिजल्ट में हमको बहुत सारे हेल्दी Roses और हमारे प्लांट में बहुत सारे न्यू ब्रांचेस देखने को मिले हैं। अगर इस वक्त आपके रोज़ के प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आप इसकी लोकेशन को चेंज करके किसी सनलाइट वाले एरिया में रख दें, जिससे आपके प्लांट में फ्लावरिंग होने में आसानी होगी। और इसके बिल्कुल बाजू में हमने लगा रखा है सदाबहार का प्लांट, जो कि हर साल हर मौसम में फ्लावरिंग करता है और ये परमानेंट प्लांट है। और इसके बिल्कुल साइड में आप यहाँ पे देख सकते हैं ये थर्नलेस यूफोरबिया का प्लांट है, जिसमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई है। इसके फूल बिल्कुल ही यूफोरबिया मिली के जैसे हैं, जो थर्न वाली आती है। अगर आपके इस प्लांट में अभी फ्लावरिंग नहीं हो रही है ना तो इसको सनलाइट प्रोवाइड करें। आप ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट प्रोवाइड करें तो आपके प्लांट में ब्लूमिंग ज़रूर होएगी। और अभी जो प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ ये है सिंड्रेला का प्लांट, जिसको मैंने पहली बार देखा था। आपको मैंने पहले भी एक वीडियो में शेयर किया था कि पर्सलिन के सारे वैरायटीज़ हमने ऑनलाइन कहीं से परचेज़ किया था, तो वहीं से हमने इसको भी परचेज़ किया था। इसकी फ्लावर आप देख सकते हैं पर्सलिन से बिल्कुल ही अलग है, लेकिन इसका प्लांट बिल्कुल पर्सलिन जैसा है।
पर्सलिन
जैसे प्लांट में पोर्टुलाका जैसे फ्लावर काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और इसमें भी बहुत ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग होती है। पर्सलिन, पोर्टुलाका और हमारा सिंड्रेला ऐसे प्लांट में बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है और साल भर ब्लूमिंग होती है, लेकिन कई लोगों के प्लांट में ब्लूमिंग नहीं होती। इसका सबसे बड़ा ये रीज़न है कि इसको छः से सात घंटे की सनलाइट चाहिए। और ये फ्लावर्स ना बटरफ्लाइज को अट्रैक्ट करता है। इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको होता है। फ़ायदा ये होता है कि आपके पास जो फ्लावर का कॉम्बिनेशन है ही नहीं, वो आपको आपके Garden में देखने को मिल जाता है। तो बटरफ्लाइज को अट्रैक्ट करने के लिए इन फ्लावर्स को ज़रूर अपने Garden में ऐड करें। और ये हमारा प्रिंसेस फ्लावर है, जो कि थोड़ा सा डेलिकेट है और इसमें आप देख सकते हैं कितने सारे बर्ड्स आ रहे हैं। इसको हमने रिसेंटली मानसून के स्टार्टिंग पे अपने Garden में ऐड किया था। इसको हमने टेराकोटा के पॉट में लगाया है। ये एक परमानेंट प्लांट है और इसका जो पर्पल और वाइट के कॉम्बिनेशन का फ्लावर है ना, इस प्लांट को काफ़ी ज़्यादा यूनिक बनाता है। आप देख सकते हैं इसमें हमारा प्लांट कितना ज़्यादा हेल्दी है। जब हमने इसको ऐड किया तो इतने ज़्यादा ब्रांचेस इसमें नहीं थे। आप इस पर प्रूनिंग भी कर सकते हैं, लेकिन हमने क्योंकि न्यू न्यू ऐड किया था तो हमने कोई सी प्रूनिंग नहीं की है। ज़मीन में लगाए प्लांट्स को तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाता है। अब मैं कुछ आपको ज़मीन वाले प्लांट्स दिखाती हूँ जो हमारे Garden में कई सालों से बने हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। आप देख सकते हैं ये हमारा हिबिस्कस का प्लांट है और इसमें काफ़ी ज़्यादा ब्लूमिंग हुई है और ये प्लांट बटरफ्लाइज को अट्रैक्ट करता है। बटरफ्लाइज के अलावा ये प्लांट काफ़ी सारे पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करता है। इसमें ना बहुत सारे बर्ड्स आते हैं और अंडे देते हैं। सुबह के टाइम यहाँ पे बहुत सारे बर्ड्स आते रहते हैं। अगर आपको अपने Garden में पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करना है तो ऐसे ही बहुत सारे कलरफुल फ्लावर्स अपने Garden में ज़रूर ऐड करें। वैसे तो हिबिस्कस के काफ़ी सारे प्लांट्स जो हमने ज़मीन में लगा रखा है उनमें ब्लूमिंग नहीं हो रही है। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है क्योंकि हिबिस्कस के प्लांट के ऊपर काफ़ी सारे बड़े ट्रीज़ हैं जो उनको शेड प्रोवाइड कर रहे हैं। ये हमारा प्लूमेरिया का प्लांट है जिनमें आप फ्लावरिंग देख सकते हैं। इनमें दो कलर की फ्लावरिंग हो रही है। एक और प्लांट भी है जिनमें अभी फ्लावरिंग नहीं हो रही है। इनको हमने बहुत सारा कटिंग से ग्रो करके अलग अलग एरिया में लगाया है। ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा प्लूमेरिया का ट्री है और ये एक ट्री के शेड में है जिसकी वजह से इनमें उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं हो रही है। ये हमारे मिनीचर एक्सोरा का प्लांट है जो कि काफ़ी सालों से हमारे Garden में बना हुआ है। काफ़ी हाइट है इसकी और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और कटिंग से भी हमने इसको प्रोपेगेट किया हुआ है। इसके पीछे जो प्लांट है इसमें काफ़ी खुशबूदार फ्लावर्स आती है और इसके पत्ते वाइट और ग्रीन कलर के वेरिएशन में होती हैं और ये प्लांट भी काफ़ी पुराना है। इसका नाम तो मुझे याद नहीं है, अगर आप में से किसी को पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो, हमारा अगला प्लांट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी फ्रेगरेंस वाली फ्लावरिंग करता है जिसका नाम है crepe jasmine, double petal jasmine, ऐसे नाम से आप इसको जानते हैं। ये एक परमानेंट flowering plants है और साथ ही आप इसको कटिंग से भी प्रोपेगेट कर सकते हैं। हमने इसको 10 इंच के टेराकोटा के पॉट में लगाया है। अगर आप ज़मीन पे लगाते हो तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इसको भी हमने प्रिंसेस फ्लावर के साथ ही अपने Garden में ऐड करा है, मतलब कि रीसेंट प्लांट है हमारा ये और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। काफ़ी छोटा सा था बट अभी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। अब मैं आपको हमारा इसके साथ वाला प्लांट दिखाती हूँ जो बिल्कुल इसके साइड में रखा हुआ है। ये हमारा एलमंडा का प्लांट है और इसमें ये कलर की फ्लावरिंग होती है। इसको भी हमने इनिशियल मानसून में ऐड किया था और ये प्लांट काफ़ी छोटा था। बहुत ही कम समय में ये प्लांट काफ़ी अच्छा ग्रो कर चुका है। हमने इसको मॉस स्टिक भी प्रोवाइड किया है। सो, ऐसे कलरफुल प्लांट्स अगर आप अपने Garden में ऐड करते हो तो आपके Garden में बहुत सारी बटरफ्लाइज आती हैं। अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो एनपीके फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करें।
अब हमारा अगला प्लांट ये भी एलामोंडा का है, लेकिन इसको सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। ये ग्रो बैग में लगा हुआ है, इसको भी हमने इनिशियल मानसून में लगाया था और अभी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और बुशी हो चुका है। अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है, उसके लोकेशन के अलावा आपको ध्यान रखना है अपने पॉटिंग मिक्स का। एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स भी प्लांट को ब्लूम करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अभी हमारा अगला प्लांट है यूफोरबिया मिली का। इसको भी हमने ऑनलाइन ऑर्डर किया था, जिसका वीडियो मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अभी ये प्लांट कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो चुके हैं। ये वाला आप देख सकते हैं, पिंक वाइट के वेरिएशन में है। इसको भी फुल सनलाइट चाहिए होती है और ये ग्रीन और वाइट कलर के वेरिएशन में है और भी बहुत सारे यूफोरबिया के प्लांट्स हमने अपने Garden में ऐड कर रखे हैं। बिना छः से आठ घंटे के धूप के इनमें ब्लूमिंग पॉसिबल नहीं है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। और यहाँ पे हमने कुछ पर्सलिन सेपरेट लगा रखे हैं क्योंकि ये कम क्वांटिटी में हमारे पास थे और ये वेरीगेटेड भी हैं। आपको मैं ये पर्सलिन दिखाती हूँ, ये वाइट और पिंक कलर के कम्बिनेशन का है और यहाँ पे येलो और वाइट कलर के कम्बिनेशन का भी पर्सलिन है, तो इसको हमने सेपरेट कर रखा था। पर्सलिन के बिल्कुल सामने है हमारा वाइट कलर का एक्सोरा, जो कि बहुत पुराना है और इसमें भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग होती है। और इसके साइड में हमने एक रोज़ का प्लांट लगा रखा है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा Roses हो रहे हैं फ़िलहाल, क्योंकि बारिश का मौसम है तो इसमें थोड़े से बग्स वगैरह का अटैक भी हुआ है, बट फिर भी हमारे रोज़ के प्लांट काफ़ी अच्छे फ्लावरिंग कर रहे हैं। यहाँ पे ये प्लांट ज़मीन में है, इसमें बहुत सारे बर्ड्स भी हैं। हमने इस पे नीम ऑयल का स्प्रे कर दिया है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट प्लांट की तरफ, जो है हमारा कैना लिली का प्लांट। इसके भी कई प्रकार के कलर कॉम्बिनेशन वाले फ्लावर्स आते हैं और ये काफ़ी हार्डी है, इजी टू ग्रो है, फास्ट ग्रोइंग भी है और ये प्लांट काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग करता है। इसके पत्ते भी काफ़ी खूबसूरत होते हैं और ये कहीं भी लग जाते हैं बड़े आराम से। हमने इसको वेजिटेबल ट्रे में लगाया है और ये प्लांट काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में कम टाइम के अंदर मल्टीपल हो जाते हैं। अगर आपके प्लांट में सही से फ्लावरिंग नहीं हो रही है, आप लोकेशन, वाटरिंग वगैरह का ध्यान रखें और ऑर्गेनिक fertilizers यूज़ करें। अगर फिर भी नहीं हो रही है तो आप मार्केट में मिलने वाली ब्लूम बूस्टर फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं। और ये हमारा एक और कैना लिली का वैरायटी है। अब दिखाती हूँ मैं आपको अगला प्लांट। ये हमारा स्पाइडर प्लांट है। वैसे तो स्पाइडर प्लांट को हम इसके पत्तों के लिए अपने Garden में ऐड करते हैं, लेकिन हमारे स्पाइडर प्लांट में काफ़ी ज़्यादा वाइट कलर के टाइनी खूबसूरत से फ्लावर्स आ गए हैं, तो इसी वजह से मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। इसमें काफ़ी ज़्यादा रनर्स हैं और बहुत सारे नए ब्रांचेस भी हैं। इसके फ्लावर्स काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं। इसको आप अपने Garden में ज़रूर ऐड करें। पत्तों के साथ इसके फ्लावर्स भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हैं। अब दिखाती हूँ हमारा अगला flowering plant जो टिकोमा का है। इसके तीन कलर को हमने मानसून के स्टार्टिंग पे अपने Garden में ऐड किया था। पहले हमने इसको 10 इंच का टेराकोटा का पॉट प्रोवाइड किया था, फिर हमने इसका सॉइल मिक्स चेंज किया, हमने इसको ग्रो बैग में प्रूनिंग करके ऐड किया। यहाँ पे हमारा प्लांट काफ़ी बुशी और हेल्दी हो चुका है और साथ ही यहाँ पे काफ़ी सारे नए बर्ड्स भी देखने को मिले हैं। फ़िलहाल हमारा प्लांट काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है।
ये एक परमानेंट flowering plant भी है। सो, ये हमारे Garden के कुछ flowering plants के कलेक्शन थे। उम्मीद करती हूँ आपने ये वीडियो एंजॉय किया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और कमेंट करके वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching. और हाँ, सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ कर लेना। Bye bye, happy gardening.